हिमाचल सरकार की याचिका खारिज करने के बाद समर्थकों द्वारा विधायक कालका प्रदीप चौधरी को कालका पिंजौर में सच्चाई की जीत बताया। हाईकोर्ट की स्टे के खिलाफ हिमाचल सरकार की याचिका सुप्रीम कोर्ट में खारिज करने के फैसले का स्वागत कालका हलके के विधायक प्रदीप चौधरी ने किया है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी कालका में मीडिया कर्मियों से बात कर रहे थे। वहीं कालका और पिंजौर के कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने कहा कि आखिरकार सच्चाई की जीत हुई है। हिमाचल सरकार की याचिका खारिज करने के बाद समर्थकों द्वारा विधायक प्रदीप चौधरी को चारों ओर से बधाइयां मिल रही हैं। कालका से कांग्रेस पार्टी के विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि शिमला हाईकोर्ट द्वारा निचली अदालत के तीन साल की सजा के फैसले पर गत 9 अप्रैल 2021 को रोक लगा दी थी, जिसके बाद हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ हिमाचल सरकार सुप्रीम कोर्ट 13 अगस्त 2021 में गई और सुप्रीम कोर्ट ने 9 सितंबर 2021 में हिमाचल सरकार की इस याचिका को खारिज कर दिया। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि मैं कोर्ट के फैसले का सम्मान करता हूं। वहीं कालका पिंजौर शहर के अलावा दून और रायतन क्षेत्र के लोगों में भी खुशी की लहर है और सभी ने एक आवाज़ में कहा कि आखिरकार सच्चाई की जीत हुई है।